Welcome friends, आज हम जानेंगे थोड़ा बहुत exponential function के बारे में और इसके खासकर डोमेन और रेंज को ही याद करना है। तो क्या होता है exponential function? जैसे हम e की पावर x लिखते हैं, इसी को exponential function कहते हैं। इसके अलावा e की पावर x लिख दो, कोई कांस्टेंट की पावर लिखने को, जैसे 10 की पावर आपने x लिख दी, ठीक है, आपने एक बटे तीन की पावर x लिख दी, आपने 20 की पावर कुछ लिख दी, ठीक है, मतलब x की जो पावर है वो केवल एक होनी चाहिए, यानी x single होना चाहिए। तो ऐसे फंक्शन को बोलते हैं exponential function. इनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, अगर हम x की वैल्यू थोड़ा भी पुट करते हैं तो इनकी वैल्यू बहुत बड़ी बड़ी आती है। तो इसमें लिखा है कि इफ़ ए, इफ़ ए यानी ये वाला a, if a is positive real number, अगर हम ए को पॉजिटिव रियल नंबर लें, देखो हम मैंने पॉजिटिव लिया है दस, एक बटा तीन और बीस, तो अगर ए एक पॉजिटिव रियल नंबर है अदर देन यूनिटी, मतलब यूनिटी के अलावा, तो then a function that associated, associated, associates each x belongs to real to a की power x is called the exponential function. तो कह रहा है कि अगर हम ए को एक पॉजिटिव नंबर लें, यूनिटी मतलब एक के छोड़कर, एक नहीं लेना है, एक की पावर एक्स तो एक ही रहेगा, तो इसीलिए एक, एक यानी यूनिटी छोड़कर जितने भी नंबर लोगे रियल नंबर पॉजिटिव लोगे तो उनको हम ऐसे डिनोट करेंगे ए की पावर एक्स, यानी ए की एक्सपोनेंशियल मानी पावर एक्स, तो इसको बोलते हैं exponential function. अन्य शब्दों में इन अदर वर्ड ये फंक्शन, एक फंक्शन डिफाइन है आर से आर, यानी रियल से रियल, यानी डोमेन अगर हम रियल लें उसका रेंज भी रियल में शामिल है, तो डिफाइन बाय वो फंक्शन ऐसे लिखेंगे ए की पावर एक्स, इसको हम ई की पावर एक्स से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। तो जहाँ ई या ए की वैल्यू जीरो से बड़ी हो और ए एक नहीं हो, ठीक है, एक नहीं लेना, यहाँ बोला था अदर देन यूनिटी यानी यूनिटी यानी एक के अलावा, इज कॉल्ड exponential function, उसे exponential function कहते हैं। तो इसका जो डोमेन होता है वो सारे रियल नंबर होते हैं, लेकिन जो इसका रेंज होता है, इसका जो रेंज होता है वो आपका जीरो से पॉजिटिव सारी संख्याएँ होती है नॉट डिफाइन तक, ठीक है, लेकिन जीरो शामिल नहीं है, ये जीरो को कभी टच नहीं करता इसका ग्राफ, इसलिए। और it attain only positive value, और ये हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू ही अटेंड करता है। अगर हम इसके ग्राफ की बात करें तो ये दो तरह का ग्राफ बन सकता है। एक बार हम फंक्शन ले लें y बराबर ए की पावर एक्स, एक बार फंक्शन ले लें ए की पावर माइनस एक्स। तो जब हम एक्स की ए मतलब ए की पावर मतलब ए की वैल्यू जब एक से बड़ी संख्या पुट करेंगे तो इसका ग्राफ यूँ जाएगा, ये कभी भी एक्स एक्सिस को छुएगा नहीं और ये जीरो और एक से होकर पास करेगा, ठीक है। और अगर हम ए की वैल्यू माइनस एक्स रख दें तो यहाँ पर भी वो इसका ग्राफ जो होगा वो मतलब पास करेगा जीरो और एक से ही पास करेगा, और ये अब एक्स एक्सिस पॉजिटिव एक्सिस को कभी नहीं छुएगा, ये नेगेटिव एक्सिस को कभी नहीं छुएगा, ये पॉजिटिव को नहीं छुएगा, और ये इससे इसकी वैल्यू बहुत बड़ी आएगी, ठीक है। तो ऐसे ऊपर की ओर बढ़ेगा। तो इस तरह के बस दो ग्राफ होते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि जो फंक्शन होते हैं, अगर हम ई की पावर x लिख दें तो यही फंक्शन आपके कहलाते हैं exponential function. इसका जो डोमेन होता है वो सारे पॉजिटिव मतलब सारे रियल नंबर होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों, और इसका जो रेंज होता है वो केवल जीरो से नॉट डिफाइन के बीच होता है, लेकिन जीरो और नॉट डिफाइन शामिल नहीं है, ठीक है। ये ओपन ब्रैकेट है, याद रहे।